वेलकम टो मेड के वाई सी मैं हूं डॉक्टर रूपल और आज हम रिव्यू करने वाले हैं इसके बारे में यह प्रोड़क्ट के बारे में फ्रेंज यह जो है वो पिंपल्स के लिए इस्तमाल किया जाता है और जो दवाई है उसका नाम है बेंजल पेरोकसाइड तो से यह आपके पिंपल्स को ठीक कर सकता है यह कैसे पिंपल्स और एकने के ट्रीटमेंट के लिए यूज होता है कितनी बार आपको दिन में यह इस्तमाल करना है और इसके साइड इफेक्स क्या है यह अगर आपने इस्तमाल किया तो इसके साइड इफेक्स तो जरूर होंगे लेकिन इसके side effects क्या है और ये जो gel है ये आपको कितने दिनों तक इस्तमाल करना है ताकि आपको pimples और acne से चुटकारा मिले तो welcome to MedKYC शुरुआत करने के पहले friends हमेशा का जो disclaimer है वो friends ये series में या ये channel पे दवाईया जो भी बताई जाती है वो सिर्फ आपके medical guidance के लिए कि आप जो रोज मर्रा की जिंदगी में जो medicines लेते हो आपको जो दवाईया प्रिस्क्राइब की जाती है उससे किस तरह से सही तरीकिसे आपको लेना है और अगर आपने बिना prescription की अपने दोस्तों से पूछ कर दवाई खरीद ली तो आपको क्या नुकसान हो सकते है क्या खतरनाक side effects हो सकते है ये सब आपको जानकरी मिले इसलिए हम लोग ने ये series स्टार्ट की है और एक बात में आपको कहना चाहूंगी ये series किसी भी तरह से आपके registered medical practitioner या आपके family doctor को replace करने की कोई कोशिश नहीं है फ्रेंज एक बात आप जरूर ध्यान रखिए self medication करना बहुत ही खतरनाक है और आपकी जान को भी खतरा हो सकता है इसलिए कोई भी दवा आप इस्तमाल करो तो अपनी डॉक्टर से पूछ लेना इफ पॉसिबल तो बिना prescription के कोई भी दवाई आप प्लीज इस्तमाल मत करना ये मेरी request है आप से तो चलो फटा-फट हम इसके बारे में शुरू करते है इसके बारे में एक review करते है और इसके बारे में थोड़ी सी ज इसको बराने वाली जो pharmaceutical company है वो है Wallace Pharma ये अलग-अलग varieties में आती है परसॉल ये वाली जो परसॉल AC 2.5 जल है ये मुझे मिली है 70 रुपीज में ये आप आप दवाई की दुकान से खरीच सकते हो या फिर आप online pharmacy से भी खरीच सकते हो अगर आपको घर बैठे-बैठे इसको करना है और इसको खरीदना है तो online pharmacy से किस तरह से खरीदा जाए और इसको खरीदने के लिए का link मैंने description box में दिया है उस लिंक को यूज करके आप इसको खरीद सकते हो तो चलो ये तो हो गई इसकी बात ये 70 रुपीज में मुझे मिलता है फ्रेंस इसका जो और भी दूसरे आप ज़ता है जैसे कि परसॉल फोर्ट सेम कंपनी का है लेकिन नाम है उसका परसॉल फोर्ट हूसमें परसॉल यानि उसमें बेंजॉल पेरोकसाइड की साथ साथ सल्फर भी मिक्स रजा गया है लेकिन इसमें ये जो है ये बेसिक दवाई है इससे वो ज्यादा बेटर है ऐसा कुछ नहीं है सिर्थ थोड़ा सा महंगा है आप ये इस्तमाल करो तो आप ये पिंपल्स ठीक हो जाएंगे दूसरा एक कॉंबिनिशन आता है पर्सॉल का वो है पर्सॉल प्लस जिसमें एडल प्लस नाम की एक दवाई उसके साथ मौजूद है बेंजल पेरोकसाइड के साथ तो ऐसा माना जाता है कि वो थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रॉंग है लेकिन फ्रेंज मेरे पर्सॉनल एक्स्प इसका मेकनिस उ मौफ प्लसokolों कासरे जोह है जыпर चंबडी पर मौजूद ऊता है और झाफिए निवट्ट की चंबड़ी को । या निकि हैर फॉलिकल्स को और आपके जो प्रोटब को अटक करती है वहां पर इंफेक्शन फेता हैं तो आपको फोपिमल होते है तो जैसे common pimples जो होते है वो है acne vulgaris तो दोस्तों acne vulgaris जो होते है वो अपसर आपने देखा होगा खास करके younger generation में यानि की 15 साल की उमर से लेकर 25 साल तक होता है बाद में कभी-कभी pregnant ladies में भी pimples निकल आते हैं hormonal imbalance की वज़े से pimples निकलते हैं तो दोस्तों ये सभी pimples है वो है acne vulgaris acne vulgaris basically hormone imbalance की वज़े से होता है और जब hormone imbalance होते है तो आपकी चंबडी में यानि कि जो आपका hair follicle है उसमें keratin का production बढ़ जाता है साथ-साथ sebum का production बढ़ जाता है क्योंकि sebaceous gland की activity बढ़ जाती है दूसरी बात ये भी है कि आपकी sebaceous gland से जो चेहरे पर मौझूद होते है जो चंबडी पर मौझूद होते है उसमें inflammation और infection हो जाता है क्योंकि प्रोपियोनी बैक्तिरिया का attack हो जाता है ये सभी कारणों की वज़े से दोस्तों आपने अंदाजा लगाई लिया होगा कि आपके जो चेहरे पर जो pores होते है ज concentration है वो है 2.5% तो 2.5% benzoyl peroxide काफी है आपके चेहरे के लिए और आपके pimples को ठीक करने के लिए वैसे तो benzoyl peroxide 2.5% से लेके 10% तक भी अवेलेबल है लेकिन चेहरे के लिए खास करके ये ही इस्तमाल होता है वैसे तो जैसे मैंने starting में आपसे कहा कि benzoyl peroxide अक्सर textile को bleach करने क के लिए और यहां तक की explosive यहां तक की यह इस्तमाल किया जाता है तो दोस्तों इसका जो mechanism of action हमने देख लिया तो यह किस तरह से लेकिन आपके pimples को ठीक करता है यह हम लोग जानते है benzyl peroxide जो है वो आपके जो keratin का जो built-up होता है उसको break कर देता है जो भी sebum यानि की जो भ block कर देता है सिर्फ यही नहीं यह bacteria को भी मारता है जीवा तो यह जो प्रोपियो नी बैक्टिरियम जो मैंने कहा जो pimples करता है वो bacteria को भी यह benzyl peroxide खतम कर देता है दूसरी बात यह भी है कि यह जो bacteria और हो सब की वज़े से जो inflammation यानि जो आपको चहरे पर pimples और redness जो हो गय होगा तो वो भी यह पूरी तरह से ठीक करता है क्योंकि इसका थोड़ा सा anti-inflammatory action भी है तो दोस्तों अब तक तो हमने देखा कि किस तरह से benzoil peroxide कांद करता है किस तरह कौन से कौन से variations में available है इसके क्या uses है तो अब हम आगे जानेंगे कि इसका क्या dose है किस तरह से आपको इस्तमाल करना है ताकि आपको maximum effect मिले आपके pimples पूरी तरह से ठीक हो जाए और इसके side effects क्या है लेकिन दोस्तों उदर जाने से पहले मैं आपसे एक request करना चाहूंगी फटाफट इस व information आपके लिए लेके आने के लिए और दोस्तों likes देना बिल्कुल ही free है free of cost है तो likes देने में कंजूसी मत कीजिए और जो ये वीडियो पहली बार देख रहे है हमारे साथ पहली बार जुड़े है उनके लिए एक request फटाफट ये चैनल को subscribe कर दो subscribe करना भी free of cost है आपको कोई पैसे खर्च ने करने पड़ेंगे subscribe करने के साथ साथ bell icon को click कीजिए ताकि तुरंत आपको notification मिल जाए जब भी मैं इस तरह का information आपके लिए लेकर आओ तो दोस्तों चलिए फटा फटा आगे बढ़ते है इसका क्या dose है उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते है तो ये जो जेल है दोस्तों ये आपको दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार इस्तमाल करना है आप ऐसा कर सकते हो आप हर रोज रात को सोने से पहले इसको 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 पहले चेहरे को अच्छी तरह से धो लीजे कोई भी antiseptic soap से आप धो सकते हो जैसे कि मैंने पहले के वीडि मैं description box में दे दूँगी इस वीडियो में मैंने कहा था कि इसके साथ कोई भी दूसरे antibiotics नहीं चलते कोई भी दूसरे antibacterial soaps नहीं चलते इसके साथ आप salicylic acid वाले soap या sulfur soap भी इस्तमाल नहीं कर सकते लेकिन friends आपके लिए खुश खबर है ये benzoyl peroxide का जो gel आप यूस करते हो जो अक्सर यूस किया जाता है चहरे के लिए तो दोस्तों आप अपने face को अच्छी तरह से कोई भी anti septic antibacterial या फिर sulfur soap से चहरा धो लीजिए चहरा सूखने के बाद आप ये gel को pimples पर हलके हातों से एक एकदम हलकी परत आप लगा दीजिए और रात पर छोड़ दीजिए द किसी भी तरह का कुछ reaction नहीं हो रहा है तो ऐसे आप कर सकते हो कि हर रोज रात को सोने से पहले आप ये इस्तमाल कीजिए और weekends पर जब आप घर पर हो तो तब आप इसको दिन में दो बार इस्तमाल कर सकते हो क्योंकि इसके लिए एक precaution है ये आपको ये जब आप यूस कर र आपके चेहरे पर बहुत ज्यादा इचिंग और बर्निंग हो सकता है तो ये तो हुई किस तरह से यूस करना है ये आप यूस करोगे तो आपको दो से तीन दिन में ही फरक दिखने का स्टार्ट हो जाएगा और इसको कम से कम आपको आप बोल सकते हो कि 6 मैने से 7 मैने तक आ तो चिहंते होने के बाद बन कर दीज खिर से आपको आ जाए तो फिर से आप यूस कर सकते हो मैं जब छोटी थी या नगी मुझे बहुत सारे पिम अ के देख सारे पेल चेहरे और बहुत ही बड़े और ऐसे सिस्टिक एटे तो जब मैरे बहुत ज्यादा थे तब मै ने 2 प कर लिए तो वह कम वाले पिमपल को ठीक करने के लिए मैं परसॉल यूज करती थी तो इससे आप कर सकते हो अगर आपके पिमपल बहुत ज्यादा है तो थोड़ा सा रेटिनों का ट्रीटमेंट कर लीजी पिमपल कम होने के बाद आप ये यूज कर सकते हो या फिर ज़स्त एलर्जी हो सकती है तो एलर्जी के बारे में और जानकरी के लिए आप वीडियो देख सकते हो उसका लिंक में दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी इसके अलावा जब आप ये शुरुआत में यूज करोगे तो आपके चमडी में थोड़ा सा रेडनेस लगेगा दिन में completely ठीक हो जाएगा उसमें आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है दूसरी बात ये भी है अकसर कि अगर आपको dry skin है तो dry skin के लिए ये थोड़ा सा मतलब आपको moisturizer use करना पड़ेगा थोड़ा सा herbal वाला moisturizer आप use कर लिजे क्योंकि ये dry skin को और भी ज्यादा dry बना देता ह तो दोस्तों ये हुई ये जेल की बाते तो आई होप आपको मालूम पढ़ गया होगा कि किस तरह से ये जेल को इस्तमाल करना है फ्रेंस फिर से मैं एक बार कहना चाहूंगी कि ये जेल को आपको आप as and when basis पे यूज़ कर सकते हो आपके pimples ठीक हो जाए उसके बाद आप ब खरीच सकते हो इसको online खरीचने का link मैंने description box में दिया हुआ है वहां से आप खरीच सकते हो आज के वीडियो में सिफ इतना ही I hope आपको ये वीडियो से देल सारी जानकारी मिली है किस सरह से आपके pimples को completely ठीक कर सके अगर आपको इसे जानकारी मिली है तो ये वीडियो को झाल